दोस्तों दस सेकंड के वीडियो के लिए क्या क्या करना पड़ता है वो इस वीडियो में अच्छे से देखो ये रेखा प्रकाश है जो गुविंदा को कोरियोग्राफी समझा रही है गुविंदा उनको सुन रहे है और गुविंदा जॉनी लिवर ये कैसे एक्टर ये तो आप सभी जानते ही है लेकिन ये वीडियो खास तोर से उन लोगों के लिए है जिनको लगता है एक्टिंग सीखने की ज़रुरत नहीं है और जिस तरीके से रेखा प्रकाश गुविंदा जी को समझा रही है उसके बावजूद कम से कम दस टेक इन लोगों ने किये है क्योंकि उनको उनका बेस्ट देना था क्या आप सो लोगों के बीच में शूटिंग कर पाओगे क्या आप डिरेक्टर के इंस्ट्रक्शन अच्छे से फॉलो करते हुए उनको जो चाहिए वो कर पाओगे क्या आपकी भाशा उच्चारंड सही है क्या आपको डांस आता है क्या आपको फाइट आती है क्या आपका डिक्शन सही है सो बहुत सारी चीज़े होती है दोस्तों जो सीखनी होती है क्योंकि यहाँ पर इस जगह पर सो लोग काम कर रहे है दिन का लाखो रुपे खर्चा हो रहा है शूटिंग के लिए इसलिए सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अब ये टेक देखिए इसमें गुविंदा ने बहुत अच्छा किया लेकिन फिर भी वो बोड़ रहा है कि एक और टेक क्यूंकि कलाकार को पता चलता है कि मैंने अच्छा किया या बहुत अच्छा उन्हें पता है कि इससे बहुत अच्छा वो कर सकते है और वही करने के उनकी कोशिश है कुरियोवराफर उनसे बेस्ट निकलवा रही है कैमेरामन अपना बेस्ट शूट कर रहा है वैसे दस सेकंड का तो टिक टॉक का भी वीडियो था लेकिन उस वीडियो में और इस वीडियो में जमीन आसमान का अंतर है दोस्ते समझने की कोशिश कीजिए कि आप फिल्म, सीरियल, विब सीरीज, एड फिल्म इन सब के लिए जब काम करते हो तो आपको दुनिया भर में देखा जाता है लोग पैसे खर्च करते हैं आपको देखने के लिए आपको पैसे दिये जाते हैं आपके काम करने के लिए तो आप अपने काम में अगर master नहीं बनोगे तो कैसे चलेगा वाउ क्या energy है क्या coordination है देखिए जिस तरीके से वो चल रहे है जिस तरीके से वो improvise कर रहे है उस चीज़ को amazing यही चाहिए director ने, choreographer ने यह बुलना चाहिए कि अगर इस बंदे को मैंने अपने project में ले लिया तो मुझे कुछ करने की ज़रुरत में यह मेरे project को और भी खुप्सूरत बनाएगा उसे दिये हुए role को यह और भी शांदार बनाएगा और यही आपकी पहचान होने चाहिए मुझे लगता है जितने भी बड़े actor है उन सब में ये चीज है कि वो उनके काम के master है और आपको भी अगर इस industry में काम करना है बहुत अच्छा नाम कमाना है तो सबसे पहले काम सीखो और सीखने पे ध्यान दो online आप सीख सकते हो, offline सीख सकते हो, जहाँ अच्छा लगे वहाँ सीख सकते हो लेकिन सीखो, हलके में मत लो जिस दिन आप set पर जाओगे और आप अच्छे से नहीं कर पाओगे तब आपको पता चलेगा कि insult होती क्या और मैं चाहता हूँ कि आपके साथ ऐसा ना हो इसलिए मैंने इस वीडियो आपके साथ शेयर किया इस वीडियो को पूरा देखने के लिए मैं लिंक नीचे दे रहा हूँ जिसमें complete shooting का वीडियो है